दोस्तों आज के वीडियो में हम ये सीखने वाले हैं कि कैसे आप अपने लैपटॉप या पीसी पर इजीली TeamViewer का यूज़ करके किसी के भी पीसी को control कर सकते हैं। और दोस्तों TeamViewer वहां पर बहुत ज़्यादा काम आता है। अगर आपके लैपटॉप पर कोई प्रॉब्लम आ रही है और आपको किसी पर्सन से हेल्प चाहिए या फिर आपको किसी की हेल्प करनी है तो आप उनके लैपटॉप पीसी की स्क्रीन को अपने लैपटॉप कंप्यूटर पर ईजिली एक्सेस कर पाओगे और ईजिली आप जो है उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाओगे। और दोस्तों कैसे आपको TeamViewer जो है अपने पीसी पर कनेक्ट करना है इस वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आप समझ पाएंगे। हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम नवीन है और आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Humsafar Tech में। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको हमारी तरफ से लेटेस्ट वीडियोस का अपडेट मिले सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों चलते हैं डायरेक्टली अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर। दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने लैपटॉप स्क्रीन पर आना होगा और यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले आप लैपटॉप या पीसी पर जो है कोई सा भी ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे और यहाँ पर आप देख पाएंगे हमने यहाँ पर गूगल क्रोम पर सर्च करना है TeamViewer और यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी TeamViewer डॉट कॉम, इसको ऊपर आप क्लिक करेंगे। सिंपली आप यहाँ पर देखेंगे रिमोट एक्सेस एंड सपोर्ट, तो आप यहाँ पर इसको साइड से क्लोज कर देंगे और यहाँ पर देखिएगा डाउनलोड फॉर फ्री लिखा हुआ है, बस आपको यहाँ पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे आप क्लिक करते हैं यहाँ पर, उसके बाद आपके लैपटॉप पे पीसी पर जो है software डाउनलोड हो जाएगा TeamViewer का। और यहाँ पर देखिएगा हमारा ये डाउनलोड हो रहा है और जैसे ही यहाँ पर कंप्लीट डाउनलोड हो जाएगा अब आपको उसके ऊपर डबल क्लिक करना है और सबसे पहले आपको इसको यहाँ पर अपने पीसी या लैपटॉप पर जो है इंस्टॉल करना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर टिक मार्क करेंगे नीचे और यहाँ पर एक्सेप्ट, तो यहाँ पर जैसे एक्सेप्ट करेंगे अब आपका जो TeamViewer application है वो आपके लैपटॉप पीसी पर इंस्टॉल हो रहा है। और दोस्तों जैसे ही इंस्टॉल होगा यहाँ पर देखिएगा पूछेगा आपसे कि किस पर्पज़ के लिए है, तो आप यहाँ पर इस तरह से नेक्स्ट कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आप यहाँ पर देखिएगा इंस्टॉल हो रहा है और इंस्टॉलिंग होने के बाद आपसे पूछेगा कि आप किस पर्पज़ के लिए इसको यूज़ कर रहे हो, तो यहाँ पर जो है देखिएगा हमारा ये इंस्टॉल हो रहा है। ठीक है, इसके बाद जब एक नया पेज खुलकर आ जाएगा आपके सामने, जब ये इंस्टॉल कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पर देखिएगा कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से पूछेगा, तो यहाँ पर हम जो है इसको पर्सनल यूज़ पर क्लिक कर लेते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर इसको फिनिश कर लेते हैं और जैसे दोस्तों हमने फिनिश किया, अब आप देख पाएंगे हमारे डेस्कटॉप पर यहाँ पर देखिएगा TeamViewer आ चुका है।
और यहाँ पर देखिएगा इस तरीके से जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको आपका आईडी दिखेगा और यहाँ पर नीचे आपको आपका पासवर्ड दिखेगा। जिसके लैपटॉप पीसी को आप control करना चाहते हैं आप यहाँ पर उनका पार्टनर आईडी में उनका आईडी डालकर उसको इजीली एक्सेस कर पाएंगे। चलिए हम दूसरे लैपटॉप पे चलते हैं और यहाँ पर देखिएगा यहाँ पर भी सेम टू सेम आपको वहाँ, वहाँ पर TeamViewer डाउनलोड करना है। और यहाँ पर देखिएगा सबसे पहले इस आईडी को हम उनसे ले लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिएगा हमने यहाँ पर जो है अपना इजीली यहाँ पर फिलअप किया, यहाँ पर यानी कि पार्टनर आईडी जिससे भी हम कनेक्ट करना चाहते हैं, फाइल ट्रांसफ़र कर सकते हैं और रिमोट control कर सकते हैं और कनेक्ट कर देंगे। कनेक्ट करने के बाद जिसे दोस्तों आप यहाँ पर कनेक्ट करेगा तो यहाँ पर आपसे पासवर्ड पूछेगा, तो आप जिनके भी लैपटॉप पीसी को जो है कनेक्ट कर रहे हो उनसे आप कहेंगे कि आप अपने जो आपका रिमोट एक्सेस है TeamViewer का, आपकी स्क्रीन पर एक पासवर्ड शो कर रहा है, आप उसको शेयर कीजिए। और शेयर जैसे वो करेंगे आपको बस उस पासवर्ड को आपको यहाँ पर फिल करना होगा। और जैसे आप यहाँ पर फिल करेंगे अब आपको यहाँ पर लॉग ऑन पर क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही दोस्तों अब आप यहाँ पर देख पाएंगे ध्यान से कि उनका जो लैपटॉप का स्क्रीन है और या-, और यानी कि उनका जो पीसी है सारा का सारा control हमारे पास आ चुका है। अब हम यहाँ पर कुछ भी ओपन कर सकते हैं। चलिए मैं आपको यहाँ पर दोनों स्क्रीन शेयर करके दिखाता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ पाए। और यहाँ पर देखिएगा हम control पैनल को ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर देखिएगा मैं इजीली उनके लैपटॉप को इजीली अपने लैपटॉप से एक्सेस कर पा रहा हूँ। नीचे वाला लैपटॉप का स्क्रीन मेरा है और जो ऊपर है वो मेरे फ्रेंड का है। तो इस तरीके से आप इजीली किसी के भी लैपटॉप को जो है एक्सेस कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिएगा मैं आपको फाइल मैनेजर ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर कुछ फाइल्स हैं और यहाँ पर देखिएगा आप कुछ भी एक्टिविटीज़ आप इजीली कर पाएंगे। और देखिएगा यहाँ पर आप इसी तरीके से यहाँ पर TeamViewer से किसी के भी पीसी को control कर सकते हैं।
I hope दोस्तों आप समझ गए होंगे कैसे आपको लैपटॉप की स्क्रीन को शेयर करना है और TeamViewer से आप इजीली किसी की भी लैपटॉप कंप्यूटर की स्क्रीन को इजीली एक्सेस कर पाओगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। और दोस्तों अगर आपका कोई सवाल है, कन्फ्यूज़न अगर आपको है तो डायरेक्टली आप कमेंट कर सकते हैं या, या फिर आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों जल्द मिलते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और नए वीडियो के साथ में। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। सो थैंक यू, बाय बाय दोस्तों।